हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग चैप्टर वन स्टार्ट कर रहे हैं जो कि है थ्योरी ऑफ सेट्स। तो आप लोग अपनी बुक्स ओपन कर लीजिए, chapter one theory of set. तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं डेफिनेशन से सेट की। तो देखिए सेट क्या होता है। सेट होता है a well defined collection of objects को हम क्या बोलते हैं, सेट। अब देखिए इसका मतलब क्या है कि हम क्या कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट्स को कलेक्ट कर रहे हैं। वेल डिफाइंड होने का मतलब है एक फिक्स रूल के साथ। फॉर एग्जाम्पल अब देखिए सेट को, क्योंकि मैंने कहा कलेक्शन है तो कलेक्शन हम किसी चीज में करेंगे तो कलेक्शन हम क्या करते हैं, इन कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर करते हैं और जो जो ऑब्जेक्ट्स मैं डालती जाऊँगी वो मैं कोमा से सेपरेट करती जाऊँगी। तो मान लीजिए मैं सेट बना रही हूँ, सेट ऑफ ऑल वोवल्स। अब इसके अंदर क्या क्या जाएँगे ऑब्जेक्ट्स, क्या क्या कलेक्ट होंगे, ए क्योंकि ए वोवल है, ई आई ओ यू। तो ये क्या बनाया है मेरा सेट, जो कि मेरी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग के है, क्योंकि मैंने एक वेल डिफाइंड क्या करा है, एक वेल डिफाइंड रूल के अकॉर्डिंगली मैंने अपनी चीजें क्या करी हैं, कलेक्ट करी हैं। अब जैसे कि अब मुझे एक और सेट बनाना होता, सेट ऑफ लकी नंबर्स। अब लकी नंबर्स क्या होंगे, अब मेरा लकी नंबर है मान लीजिए सेवन एंड थर्टीन। अब कोई और बच्चा ये सेट, इसका ही सेट बनाएगा इसी रूल के अकॉर्डिंग, तो वो क्या बना के आ रहा है, फाइव और सिक्स, ऐसे ही एंड सो ऑन। तो सबके क्या बनेंगे, डिफरेंट डिफरेंट क्या बनेंगे, सेट्स बनेंगे। तो यहाँ पर जो मेरा ये रूल है, ये रूल क्या है, वेल डिफाइंड नहीं है, तो ये क्या नहीं बनेगा, कोई भी सेट नहीं बनेगा, क्योंकि अगर कोई भी बच्चा अपना ऑब्जेक्ट लेके आ रहा है मेरे सेट में, तो मुझे क्या है, कंफ्यूजन है कि मैं उसको इस सेट में डालूं या ना डालूं अपनी फीलिंग के अकॉर्डिंग। बट यहाँ पर जो ये रूल था सेट ऑफ ऑल वोवल्स, यहाँ पर मैं बिल्कुल क्लियर हूं कि क्या ऑब्जेक्ट इस सेट के अंदर जाना चाहिए और क्या नहीं जाना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई बच्चा डी ऑब्जेक्ट लेके आ रहा है तो मेरे को पता है डी इसके अंदर नहीं जाएगा because D is not a vowel. तो I hope आपको डेफिनेशन क्लियर है सेट की। तो अब आप लोग अपनी बुक्स देखिए, तो बुक्स के अंदर यही है। तो सेट की डेफिनेशन क्या है, set is a well defined collection of object. तो वही बोल रहा है, by well defined we mean that given an object we should be able to say without hesitation whether it belongs to the collection और नॉट, कि मुझे कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि ये ऑब्जेक्ट मेरे सेट में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। For example the collection of interesting topics in mathematics, है ना। अब इंटरेस्टिंग टॉपिक्स क्या है, किसी को क्या लगेगा इंटरेस्टिंग टॉपिक, पॉलिनोमियल्स, अलजेब्रा, किसी को क्या लग रहा है ज्योमेट्री। तो सबके लिए क्या है, एक अलग अलग सब अपने ऑब्जेक्ट्स लेके आएँगे, तो मुझे क्या रहेगा, कंफ्यूजन, हेजिटेशन रहेगा कि क्या ये ऑब्जेक्ट्स मेरे कलेक्शन में आना चाहिए नहीं आना चाहिए। तो ये क्या है, not a well defined collection. Clear है।
तो अब हमारे पास जैसे कि कुछ एग्जाम्पल्स हैं सेट्स के। For example the sets of students in a class अब ये एक सेट है क्योंकि मुझे पता है कि आपकी क्लास में कौन कौन से स्टूडेंट्स हैं तो वो सबका ही क्या बनने वाला है? सेट सेम बनने वाला है तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। ये वेल डिफाइंड रूल है तो सेट है। अगला वही the set of all vowels in English alphabet वो भी फिक्स है हमारे पास तो it is also an set अगला है the set of rivers in India India की रिवर्स भी क्या है? फिक्स है तो ये भी क्या बनेगा? एक सेट बनेगा। Set of all factors of twelve factors of twelve मतलब वो नंबर जो ट्वेल्व को डिवाइड करते हैं वन करता है टू करता है थ्री करता है फोर करता है सिक्स करता है ट्वेल्व करता है तो ये सारे ऑब्जेक्ट्स क्या आ जाएँगे मेरे सेट के अंदर आ जाएँगे। सेवन नहीं आएगा इसमें क्योंकि सेवन ट्वेल्व को डिवाइड नहीं करता है। अगला the set of all past prime ministers of India जितने भी पास्ट के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं इंडिया के, वो भी फिक्स है तो it is also a well defined rule तो ये भी क्या बनाएगा आपका? सेट बनाएगा। The set of mathematics books in your library आपकी लाइब्रेरी में जो मैथमेटिक्स की बुक्स हैं, वो भी क्या है? फिक्स हैं, कोई आपको कंफ्यूजन नहीं होगा ये सेट बनाने के लिए तो ये भी क्या है? एक सेट बन रहा है। The set of even positive integers even positive integers आपके पॉजिटिव इंटीजर्स जो कि इवन है, वो क्या है? Two four six eight and so on so on क्यों? क्योंकि ये चलता ही जाएगा, है ना? बहुत सारे हैं जो कि इवन पॉजिटिव हैं तो ये नेवर एंडिंग सेट है। The set of multiples of four मुझे पता है कौन कौन से मल्टीपल फोर के होते हैं तो ये भी क्या बनाएगा सेट इसके के अंदर कैसे एलिमेंट्स आएँगे? Four eight twelve sixteen and so on और जितने भी जो मैं कह रही हूँ, जो ऑब्जेक्ट्स इसके अंदर जा रहे हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? सेट के मेंबर्स या फिर एलिमेंट्स उसके बाद अब आप आगे आ जाइए नोटेशंस अब हम लोग सेट के लिए क्या नोटेशन यूज़ करते हैं? तो सेट को हम हमेशा कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि मैंने अभी आपको सेट बताया था सेट ऑफ़ ऑल वोवल्स तो इसको मैं क्या करूँगी? कैपिटल लेटर्स किसी ए से डिनोट कर दूँगी और इसके अंदर क्या जाएँगे ऑब्जेक्ट्स या elements A E I O U तो मैं हमेशा सेट को किससे डिनोट करती हूँ? कैपिटल लेटर से ए बी सी what और जो इसके अंदर एलिमेंट्स हैं या ऑब्जेक्ट्स हैं जो इसके अंदर जा रहे हैं तो हम उनको कैसे लिखते हैं? मान लीजिए मैं क्या कह रही हूँ ए इस बिग सेट ए के अंदर आ रहा है तो मतलब ए बिलोंग्स टू ए ये किसका साइन होता है? बिलोंग करने का। इस बिलोंग के साइड में हम एलिमेंट रखेंगे मतलब ऑब्जेक्ट रखेंगे, और इधर हम वो सेट रखेंगे जिसके अंदर आया है। ऐसे इसके अंदर ई भी बिलोंग कर रहा है आई भी बिलोंग कर रहा है। अब इसके अंदर बी तो नहीं आ रहा है तो मैं वो कैसे लिखूँगी कि इसके अंदर बी नहीं आ रहा है? इसका मतलब बी Does not belongs to A ये किसका साइन है? डज not belongs to का। तो ये कुछ नोटेशन है जो कि हम सेट्स के लिए यूज़ करते हैं। कैपिटल लेटर सेट के लिए स्मॉल लेटर्स हम किसके लिए यूज़ करते हैं? एलिमेंट्स के लिए। और ये बिलोंग किसके लिए? कि ये एलिमेंट इस सेट के अंदर जा रहा है और ये डज not belong मतलब ये पर्टिकुलर एलिमेंट इस सेट के अंदर नहीं है। और ये कुछ हमारे पास स्टैंडर्ड नोटेशंस हैं। ये जो आपका कैपिटल एन है और ये बोल्ड लेटर में है थोड़ा सा, ये क्या है? Set of all natural numbers आपको पता है नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं? One two three and so on तो हम लोग कैसे लिखते हैं इसको? तो जो आपका सेट ऑफ़ नेचुरल नंबर है, इसको हम ऐसे एन से डिनोट करते हैं। इसके अंदर क्या जाएँगे सारे आपके natural number one two three four अब नेचुरल नंबर कहाँ से? वन से शुरू होकर के पूरी काउंटिंग तो ये चलता ही जाएगा तो हम डॉट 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 लगा देंगे। ऐसे ही आप लोगों का जेड कैपिटल जेड किससे डिनोट होता है? सेट ऑफ़ ऑल इंटीजर्स अब सारे इंटीजर्स मतलब इसका नेगेटिव नंबर भी है और पॉजिटिव नंबर भी है। तो बीच में हम ज़ीरो लिख लेते हैं और इधर सारे माइनस वन माइनस टू और ये पीछे चलते जाएँगे और ये आगे भी वन टू थ्री एंड चलते जाएँगे। तो सेम सेट ये बिग क्यू किसके लिए डिनोट करते हैं हम? Set of all rational number इसके अंदर सारे क्यों से जाएँगे आपके? रैशनल नंबर are क्या है? Set of all real number इसके अंदर आपके सारे रियल नंबर जाएँगे जो कि क्या होते हैं? रैशनल प्लस इरेशनल और सी क्या है? Set of all complex number उसके बाद हम जो अपने सेट को दो टाइप से रिप्रेजेंट करते हैं। फ़र्स्ट है टैबुलर और रोस्टर फॉर्म और सेकंड है सेट बिल्डर फॉर्म या फिर रूल मेथड। अब देखिए इसका मतलब क्या है। हम एक ही एग्जांपल से अभी क्लियर करते हैं अपनी डेफिनेशन। जैसे कि मैंने आपको, हम कौन सा सेट का एग्जांपल लेके चल रहे हैं? सेट ऑफ़ ऑल वोवल्स तो टैबुलर फॉर्म का मतलब क्या है कि जो भी आपने सेट बनाना है फॉर एग्जांपल मैं बना रही थी सेट ऑफ़ ऑल वोवल्स तो इसके, इसको हम बिग सेट ए से डिनोट कर देते हैं। तो मुझे, मैं जितने भी एलिमेंट्स इस सेट में आ रहे हैं कौन कौन से एलिमेंट्स आ रहे हैं? ए ई आई ओ यू तो मैं इनको मेंशन करके लिखूं ए ई आई ओ यू खोल के लिखने को क्या बोलते हो? टैबुलर फॉर्म जिसमें हम पर्टिकुलर बकायदा एलिमेंट्स को दिखाएँगे कि ये ये चीज़ इसके अंदर आ रही है। और वहीं जो सेट बिल्डर फॉर्म होती है, उसके अंदर हम अब क्या करते हैं, जैसे मुझे इसी को ही लिखना होता तो हम सेट बिल्डर फॉर्म में क्या लिखते हैं, इधर हमारा सेट, इधर हम एक्स लिखेंगे हमेशा। एक्स मतलब एक वेरिएबल जो कि वेरी करता रहेगा और यहाँ पे स्लैश लगा के हम अपना रूल लिख देंगे। और हमारा यहाँ पे रूल क्या है? एक्स is vowel तो ये मैंने क्या लिखी है इसकी? सेट ऑफ़ ऑल वोवल्स की set builder form. Set builder form में हम क्या करते हैं? एक्स लिख देते हैं और यहाँ पर स्लैश डाल के यहाँ पर अपना रूल लिख देते हैं जिस रूल से मेरे अंदर एलिमेंट्स आ रहे हैं ऑब्जेक्ट्स। तो यहाँ पर मेरा रूल क्या था कि इसके अंदर वो एलिमेंट्स आएँगे जो कि वोवल्स होंगे, तो मतलब इसके अंदर वो एक्स आएँगे सच that x क्या होना चाहिए? वोवल। तो अब आप डेफिनेशन देखिए। तो सबसे पहली है टैब्यूलर फॉर्म। तो यही बोल रहा है in this form we list all the elements of the set separating them by means of commas and enclosing them in curly brackets. आपको कर्ली ब्रैकेट्स लगाना है और सारे एलिमेंट्स को हम खोल के लिखेंगे। इसने एग्जाम्पल दिया है, ए एक सेट है consisting of the prime numbers between one and ten. तो हमको क्या बनाना है? सेट बनाना है वन और टेन के बीच में प्राइम नंबर्स। और हमें पता है प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, जो सिर्फ अपने टेबल में जाते हैं। तो वन और टेन के बीच के जो प्राइम नंबर है वो क्या है? टू थ्री फाइव सेवन। तो मैंने क्या करा है, सारे एलिमेंट्स को कोमा की कोमा से सेपरेट करके अलग अलग करके लिखा है। तो ये मैंने क्या लिख दिया इसको टैबुलर फॉर्म में। नेक्स्ट अब हम बात कर रहे हैं सेट बिल्डर फॉर्म की। अब सेट बिल्डर फॉर्म क्या होता है, जिसमें हम सेट को कैसे लिखते हैं, A is equal to ये कर्ली ब्रैकेट और यहाँ पर हम x लिखेंगे मतलब ब्रैकेट मतलब वेरिएबल, और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे px। px का मतलब क्या है, वो रूल या वो प्रॉपर्टी जिसकी वजह से इसके अंदर ये x मतलब वेरिएबल्स आएँगे, मतलब ऑब्जेक्ट्स आएँगे। तो वो क्या बोल रहा है, it is A is the set of all elements x such that x has the property p। अब उसने एग्जाम्पल दिया है, A is the set consisting of the elements two three four five six seven eight nine ten. अब ये क्या चीज़ है, मुझे यहाँ पर ना इसने सेट के एलिमेंट्स लिख दिए हैं। अब मुझे प्रॉपर्टी खुद सोचनी है ये क्या चीज़ है। मेरे जो एलिमेंट्स हैं वो टू से लेकर के टेन तक आए हैं, इससे मतलब वन नहीं आया है, तो ये मैं कैसे लिख सकती हूँ। अब मुझे इसकी प्रॉपर्टी खुद बनानी पड़ेगी। तो ये सेट बिल्डर फॉर्म में कैसे लिखा जाएगा, इसने बोला है कि एक सेट है जिसके अंदर एलिमेंट्स आने चाहिए two three four five six seven eight nine ten. तो मैं इसको सेट सेट बिल्डर फॉर्म में कैसे लिखूँगी, A is equal to X, मतलब कि वो वेरिएबल सच that, अब मुझे यहाँ प्रॉपर्टी लिखनी है। अब देखिए प्रॉपर्टी क्या है, यहाँ पर कौन से एक्स आ रहे हैं सच that जो टू से लेकर के सिर्फ टेन तक हम ले रहे हैं, इससे पहले आगे कुछ नहीं ले रहे हैं, तो हम क्या लिखेंगे एक्स is हम टू से लेकर के टेन तक, ये देखिए लिखने का तरीका है कि हम कौन से एक्स ले रहे हैं, टू से लेकर के हम टू को क्योंकि इंक्लूड कर रहे हैं तो यहाँ पर इक्वल टू का साइन आएगा। अगर मैं इक्वल टू का साइन नहीं लिखती मतलब मैं टू से बड़े लेती वेरिएबल, लेकिन क्योंकि मैं टू भी काउंट कर रही हूँ तो मैं क्या लिखूँगी, एक्स क्या होने चाहिए, टू से टू के बराबर या टू से बड़े, और चलते चलते कहाँ तक, टेन के बराबर और टेन से कम। वेयर अब टू से टेन के बीच में तो टू पॉइंट फाइव भी आता है, टू पॉइंट थ्री भी आता है, बट यहाँ पर तो सिर्फ क्या है, नेचुरल नंबर्स हैं। तो हम यहाँ पर साथ में एक और चीज लिखेंगे, एंड करके लिख दीजिए आप लोग, and x belongs to N. तो अब मैंने क्या कर दिया है, ये जो मेरा सेट था, ये जो शुरू में सेट, अगर मैं इसको मानती कोई सेट ए जिसके अंदर एलिमेंट क्या आ रहे होते, टू से लेकर के टेन तक, तो ये किस फॉर्म में है, रोस्टर फॉर्म में, क्योंकि इसमें बकायदा एलिमेंट्स को मैंने लिख के बताया हुआ है कि ये, ये इसमें एलिमेंट्स आएँगे। अब अगर मुझे इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है, मतलब मैं क्या लिखना चाहती हूँ इसको, एक्स, मतलब इसमें वो एक्स आएँगे, और मैं यहाँ कंडीशन लिख दूँ कि कौन से एक्स आएँगे, तो कौन से एक्स आ रहे हैं इसमें, टू से लेकर के टेन तक, और टू और टू टेन को इंक्लूड करना है इसलिए मैंने यहाँ पर इक्वल टू का साइन लगाया, एंड एक्स हमारे क्या है, नेचुरल नंबर्स हैं। क्लियर है आपको? उसके बाद अब हम बात कर रहे हैं फाइनाइट सेट की। किसी भी सेट को हम फाइनाइट सेट का बोलेंगे जब उसके अंदर जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो कैसे हों, फाइनाइट हो। फाइनाइट का मतलब होता है जो गिनती किए जा सके, जिसके अंदर डॉट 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 ना हो। जैसे कि अब मेरा जो सेट ऑफ वोवल्स था उसके अंदर कितने एलिमेंट्स थे, पाँच ही एलिमेंट्स आ रहे थे, जो कि क्या थे, ए ए ई आई ओ यू। तो ये इसके अंदर क्योंकि पाँच एलिमेंट्स हैं जो कि मैं गिन सकती हूँ, तो ये कैसा है, फाइनाइट सेट। लेकिन यहीं अगर आप सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स की बात करें तो इसके अंदर एलिमेंट्स क्या आएँगे, वन टू थ्री फोर चलते जाएँगे, ये तो नेवर एंडिंग है तो मैं इसको गिन नहीं सकती, तो ये कैसा सेट माना जाएगा, इनफाइनाइट सेट। तो सेट ऑफ फाइनाइट सेट क्या है, जिसमें if the element of set are finite in number, मतलब गिनती किए जा सके, काउंट किए जा सके। तो for example one five twenty five one twenty five, तो ये एक सेट है जिसके अंदर सिर्फ चार एलिमेंट्स हैं, तो ये फाइनाइट सेट है। The set of months in a year, अब एक ईयर के अंदर कितने मंथ्स होते हैं, बारह, तो ये भी काउंट किए जा सकते हैं, तो ये भी एक फाइनाइट सेट है। The set of all countries on the earth, ये भी क्या है, उनको भी गिना जा सकता है, तो ये भी एक फाइनाइट सेट है। नेक्स्ट इनफाइनाइट सेट, तो अगर एलिमेंट्स जो है सेट के वो इनफाइनाइट है गिनती में, मतलब जो चलते जा रहे हैं उसको आप गिन नहीं सकते, तो वो कैसा होगा, इनफाइनाइट सेट। अब देखिए, अब जो हमें एक सेट दिया हुआ है कैसा दिया हुआ? X such that x is equal to three की power n where n is a positive integer including zero अब ये पहली बात तो जो मुझे ये सेट दिया हुआ है, ये किस फॉर्म में दिया हुआ सेट बिल्डर। तो पहले तो मैं इसको ओपन करके देखती हूँ। उसने क्या बोला हुआ है? इसके अंदर वो एक्स जाएँगे सच that x क्या होने चाहिए? थ्री की पावर होनी चाहिए एन। अब देखो एन क्या है? एन चलता जा रहा है। एन एक पॉजिटिव इंटीजर है। अब पॉजिटिव इंटीजर कहाँ से शुरू होते हैं आपके? वन से, लेकिन उसने बोला ज़ीरो भी इंक्लूड करना है। तो आप बताइए पहला जो एक्स होगा वो क्या होगा? थ्री की पावर ज़ीरो। फिर नेक्स्ट क्या आएगा? थ्री। अब मैं इसको खोल के लिख रही हूँ कौन सी फॉर्म है? रोस्टर फॉर्म में किसका मतलब क्या है? फिर नेक्स्ट क्या आएगा? थ्री की पावर टू भी करेंगे आप, थ्री की पावर थ्री भी करेंगे। अब ये तो चलते ही जाएँगे क्योंकि ये जो मेरे एन है ऊपर वो कहाँ से आ रहा है? पॉजिटिव इंटीजर। तो ये अब चलता जाएगा, इसमें थ्री भी आएगा, सॉरी थ्री की पावर ज़ीरो मतलब वन भी आएगा, थ्री भी आएगा, नाइन भी आएगा, थ्री का क्यूब भी आएगा, तो ये चलता जाएगा सेट। तो ये कैसा सेट है? Infinite set. Next page number 1.4, तो उसने वही अब एग्जाम्पल दिए हैं इनफाइनाइट सेट के और भी। तो set of natural numbers one two three four five and so on चलता जाएगा, इनफाइनाइट सेट है। सेट ऑफ होल नंबर्स, आपके होल नंबर्स कहाँ से शुरू होते हैं? ज़ीरो से लेकर के counting one two three four चलती जाएगी। सेट ऑफ इंटीजर्स जिसमें आपके नेगेटिव नंबर भी आते हैं सारे और पॉजिटिव नंबर्स भी आते हैं। सेट ऑफ रैशनल नंबर्स, अब आपके रैशनल नंबर क्या होते हैं? जो आपके पी बाय क्यू फॉर्म में लिखे जाते हैं, वेयर पी भी इंटीजर होना चाहिए और नीचे वाला भी एक इंटीजर होना चाहिए और नीचे वाला कभी भी ज़ीरो नहीं होना चाहिए। तो इसमें भी बहुत सारे नंबर आएँगे, one by two, one by three, one by four, जितने भी चला लीजिए आप, तो ये भी एक इनफाइनाइट सेट है। और जो आपका रियल नंबर सेट है, x that x is real number, ये भी क्या है? एक इनफाइनाइट सेट। उसके बाद नेक्स्ट अब हम बात करते हैं सिंगलटन सेट की। अब देखिए सिंगलटन सेट किसको बोलते हैं? A set consisting of only one element. अब ऐसा सेट जिसमें सिर्फ एक ही एलिमेंट गया है उसको हम क्या बोलेंगे? सिंगलटन सेट। जैसे कि उसने क्या दिया है, एक ए सेट है, इसके अंदर वो एक्स जाएँगे such that 11 is less than x is less than thirteen. इसका मतलब क्या है कि एक्स कैसा होना चाहिए, 11 से बड़ा और 13 से कम, और इक्वल टू का साइन भी नहीं है, और x क्या होना चाहिए, नेचुरल नंबर से। तो ऑब्वियसली 11 और 13 के बीच में जो नेचुरल नंबर फंसता है वो क्या है, सिर्फ 12। तो इसके अंदर बेसिकली सिर्फ 12 ही एक नंबर आया है, तो एक ही एलिमेंट आया, तो ये कैसा सेट बना है, सिंगलटन सेट। क्लियर है?
नेक्स्ट है एम्प्टी सेट। एम्प्टी सेट को हम नल सेट भी बोलते हैं और वॉइड सेट भी बोलते हैं। अब एक ऐसा सेट जिसमें कुछ भी ना आए, मैंने एक ऐसा रूल डाल दिया, ऐसा रूल बना दिया कि मैं अब डालने बैठी तो कुछ आ ही नहीं रहा ऑब्जेक्ट अंदर सेट के, तो उसको हम एम्प्टी सेट बोलते हैं। इसको हम फाइव से भी डिनोट करते हैं, खाली सिंगल कर्ली ब्रैकेट से भी डिनोट करते हैं। अब उसने एग्जाम्पल क्या बोला है, set of all odd integer greater than seven and less than nine. Odd integer बोल रहा है सात से बड़े और नौ से कम, और सात से बड़ा और नौ से कम कोई ओड नंबर नहीं है, बीच में सिर्फ एक आठ है जो कि इवन नंबर है। तो कोई इस रूल के अकॉर्डिंग कोई भी इस सेट में नहीं जाएगा, तो मतलब कि ये कैसा सेट है, खाली सेट है, एम्प्टी सेट है। तो ये फाइव है, या फिर आप इस कर्ली ब्रैकेट से भी डिनोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, एक सेट ए है सच that x ऐसे आने चाहिए कि x real भी होना चाहिए और x square plus one is equal to zero. अब इसका मतलब क्या है कि ऐसे x कि जिनका मैं स्क्वायर कर दूं और उसमें प्लस वन करके आंसर मेरा जीरो आ जाए, किसी का भी स्क्वायर मैं करूंगी तो वो कभी भी माइनस वन नहीं आने वाला, क्योंकि देखो वन में मैं क्या जोड़ूं कि जीरो आ जाए, माइनस वन, और किसी का भी स्क्वायर कभी भी नेगेटिव नहीं होता, तो ये कभी भी पॉसिबल नहीं है किसी रियल नंबर के लिए कि इस इक्वेशन को जीरो दे दे। तो ये भी कैसा सेट आएगा, एम्प्टी सेट आएगा। तो यहाँ तक एक बार आप पढ़िए, फिर मैं आगे कंटिन्यू करके आपको वीडियो बनाती हूँ। यहाँ तक किसी को भी कोई डाउट है तो मुझसे पूछिए पर्सनली।